हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं सब बढ़िया होंगे। आज मैं आपके सामने और एक नया और इंटरेस्टिंग video लेके आया हूं जो कि है Gulmarg Kashmir का। जी हां दोस्तों, इस video में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि gulmarg का ट्रिप हम कैसे कर सकते हैं, कैसे पहुंच सकते हैं हम वहां पे, कौन-कौन से साइट सीन है जो हमें करने चाहिए और किस साइट सीन पे कितना टाइम लगेगा और कितना खर्चा लगेगा और हमें वहाँ पे नाइट करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, कौन से होटल रहेंगे हमारे लिए, कौन से बजट में होटल मिलते हैं वहाँ पे, और सबसे मेन और इम्पोर्टेंट बात, हम स्कैमर से कैसे वहाँ पे बच सकते हैं। तो ये सारी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आपको ये video लास्ट तक ज़रूर देखना होगा और अगर आपको ये video पसंद आता हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे कि हम gulmarg कैसे पहुँचे। gulmarg पहुँचने से पहले हम लोगों को srinagar पहुँचना होता है, तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि आप लोग कैसे srinagar पहुँचेंगे और कौन सा होटल आप ले सकते हो अपने बजट के हिसाब से, वो आप srinagar में लीजिएगा। अगर आपको srinagar की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, तो उसके लिए भी हम video बनाएंगे कि आप कैसे गुल srinagar पहुंच सकते हो, कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे आप srinagar पहुंच सकते हैं, या होटल कैसे रहेंगे, क्या लेना पड़ेगा। तो उसके लिए हम डिटेल वाला video अगले video में लाएंगे आपके लिए, अगर आप हमें कमेंट करते हो या हमें कॉल करते हो। तो सबसे पहले बात करेंगे हम gulmarg कैसे पहुँचेंगे। तो जब आपने srinagar में फर्स्ट नाइट स्टे किया तो आप कोशिश कीजिएगा कि अगले दिन आप अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट कीजिए अराउंड सेवन एट ओ क्लॉक, और उसके बाद अपना सफ़र जो है आप gulmarg का शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ आप ओनली बाई रोड gulmarg पहुँच सकते हैं और तरीके दो है, नंबर वन है शेयरिंग कैब और नंबर टू जो है वो है प्राइवेट कैब। तो शेयरिंग की बात अगर करें तो शेयरिंग में आपको 400 से 500 रुपये गाड़ी का खर्चा आएगा राउंड ट्रिप का, यानी Srinagar to Gulmarg, Gulmarg to Srinagar. लेकिन इसके लिए आपको दो फेज पड़ते हैं, एक है srinagar to Tangmarg और टंगमर्ग टू gulmarg. तो रिटर्न का भी सेम है, gulmarg टू टंगमर्ग और टंगमर्ग टू srinagar. और अगर हम दूसरी बात कर ले यहाँ पे, वो है प्राइवेट कैब। प्राइवेट कैब आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हो, there are number of websites on Google, so वहाँ से आप चेक कर सकते हो और कौन सा आपको बेस्ट लगेगा वो आप कर सकते हो, या आप ऑफलाइन आके भी कर सकते हो, यहाँ आके बुक कर सकते हो। और जो रेट है वो 2000 से शुरू होता है गाड़ी का, छोटी गाड़ी का, और बड़ी गाड़ी जो है वो 2500 से शुरू होती है। तो आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हो, तो हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं बेस्ट रेट में। तो ऑन the way जब आप निकलोगे तो रास्ते में कुछ साइट सीन आ जाएंगे, जिसमें सबसे पहले आ जाएगा आपका द्रंग फाल और दूसरा आएगा टंगमर्ग, तीसरा आएगा आपका एक और वाटरफॉल। तो द्रंग फाल जो है ये चारों ओर बड़े-बड़े पहाड़ों से घेरा है और प्यारी सी वादी है, छोटी सी वादी है, बड़ी खूबसूरत सी वादी है। यहाँ पे आपको बड़े-बड़े दरख्त मिल जाएंगे, छोटे-छोटे दरख्त भी मिल जाएंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत होते हैं देखने में। और एक पावर प्रोजेक्ट भी यहाँ पे है जो आप देख सकते हो।
और वाटरफॉल भी है एक बहुत बड़ा, और यहाँ पे छोटी छोटी नदियाँ भी गुजरती है, तो वो आप एक्सप्लोर कर सकते हो यहाँ पे। और मेन चीज़ ये फोटोग्राफी के लिए बेस्ट एरिया रहता है द्रंग फॉल वाला। दूसरा साइट सीन है वो है टंगमर्ग का। तो टंगमर्ग पहुँचने के बाद आप ड्राइवर को बोल सकते हो भाई हमें यहाँ पे आप छोड़ दीजिए। वहाँ पे आपको चारों ओर gulmarg का व्यू नज़र आएगा, बड़े बड़े पहाड़ है वहाँ पे, छोटे छोटे पहाड़ भी है, वाटरफॉल्स है वहाँ पे, और होटल्स भी यहाँ पे है जो आप नाइट स्टे के लिए ले सकते हो, जिनका जो रेट है वो 2000 से शुरू होता है और 3000, 4000, 10000 के होटल्स भी है। तो यहाँ पे आप अपने बजट से होटल भी देख सकते हो और यहाँ आके आप लंच भी कर सकते हो। यहाँ बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स भी हैं जो वेज और नॉन वेज दोनों प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ आप जूते भी ले सकते हो जो आपको gulmarg में ज़रूरत पड़ते हैं। जो उनकी जो रेंट है वो 150 से 300 रुपये के बीच है, लेकिन यहाँ आप वो मत लीजिएगा, आप gulmarg में लीजिएगा। आप gulmarg पहुँचोगे, जो gulmarg टू srinagar डिस्टेंस है वो ऑलमोस्ट एट सिक्सटी किलोमीटर्स है और टाइम अप्रॉक्सीमेट ढाई से तीन घंटे लगते हैं। बट अगर आप साइट सीन करते हो तो फिर आप अपने हिसाब से पहुँच सकते हो। अब हम जो ही यहाँ पे gulmarg में एंटर करेंगे और हमें सबसे पहला पॉइंट जो आएगा वो आएगा gulmarg स्टैंड। यहाँ पे हमें गाड़ी छोड़ देगी और यहाँ से आपका सफ़र शुरू होता है। और सबसे पहले जो ही आप गाड़ी में नीचे उतरोगे तो आपको बहुत सारे घोड़े वाले आ जाएंगे, गाइड आ जाएंगे, भाई घोड़ा ले लो, दूर जाना है, बहुत सारे बहाने बता देंगे या गाइड लेना ज़रूरी है। तो यहाँ आप ये दोनों चीज़ें स्किप कर सकते हो, क्योंकि gulmarg में ना ही गाइड की ज़रूरत पड़ती है और ना ही आपको घोड़े की ज़रूरत पड़ सकती है। और अगर आप घोड़ा ले लेते भी हो तो उसका जो रेट है वो पचास रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये तक पर घोड़े का लगता है। यहाँ आपको घोड़ा वाला ज़्यादा भी बोल सकता है, तो वो आप यहाँ पे बार्गेनिंग कर लेना। तो उसके बाद गाड़ी भी यहाँ पे अवेलेबल है, गाड़ी से भी आप जा सकते हो। और उसके बाद जो ही आप पहुँच जाओगे gulmarg, तो यहाँ आपको सबसे पहला जो साइट सीन है वो है cable car, जिसको आप रूफवे भी बोल सकते हो और गंडोला भी बोल सकते हो। लेकिन इसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन आपने करनी होती है, जिसकी जो वेबसाइट है वो है Jammu Kashmir cable corporation dot com, या आप सिंपली टाइप कर सकते हो gulmarg गंडोला, तो उसके बाद आपको जो गूगल पे वेबसाइट होगी तो वहाँ पे आप जाके कर सकते हो, या हमने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया है वेबसाइट का, तो वहाँ जाके भी आप कर सकते हो। और लेकिन यहाँ पे आप ये बात ज़रूर ध्यान में रखिएगा, यहाँ ऑफलाइन टिकट्स आपको नहीं मिलेंगे, खाली आपको ऑनलाइन टिकट करनी पड़ेगी, वो भी 15 से 20 दिन पहले। दो फेजेस रहते हैं गंडोला gulmarg के, एक है अफरवट का और दूसरा है कंगमडोरी। जो सबसे पहला पॉइंट है वो है कंगमडोरी, जिसका जो गवर्नमेंट का रेट है वो सात से चालीस रुपये पर बंदे का लगता है। और जो सेकंड फेज है अफरवट, उसका नाइन फिफ्टी रुपीज़ पर बंदे का लगता है। लेकिन इसके लिए आपको पहले फर्स्ट फेज की टिकट बुक करनी पड़ती है, तो तब जाके आप दूसरी फिर कर सकते हो।
और अगर आप सीज़न में यहाँ पे आते हो तो आपको दोनों टिकट्स करनी चाहिए। मतलब अगर आप मई जून के बाद आते हो टिल दिसंबर तक, तो आप दोनों फेज़ की टिकट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बर्फ़ कम होने की वजह से वहाँ पे फर्स्ट फेज़ पे साइट सीन कम रहता है। तो अगर आप बर्फ़ के टाइम पे आते हो, मतलब जस जनवरी, फरवरी, मार्च, तो आप यहाँ पे फर्स्ट फेज़ की टिकट ही ले सकते हो, जो कि सेकंड फेज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारे साइट सीन जो है वो हम फिर फर्स्ट फेज़ पे कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक इशू है कि बाई चांस आपको नहीं पता कि gulmarg में गंडोला होता है या उसकी रजिस्ट्रेशन कैसे करनी पड़ती है, या आपने किसी ट्रैवल एजेंट के थ्रू किया है तो उसने आपको नहीं बता दिया, तो यहाँ आप टेंशन मत लीजिएगा। यहाँ उसके बदले आप और एक साइट सीन कर सकते हो जिसका नाम है खिलन मार्ग। खिलन मार्ग आप जा सकते हो यहाँ से, आ, लेकिन वो आप घोड़े में जा सकते हो खाली, वहाँ कोई गाड़ी नहीं जाती है, पैदल भी नहीं जा सकते हो। वहाँ पे भी आपको ये सारी चीज़ें मिलती है जो आपको गंडोला में मिलती है, थोड़ी सी कम मिलती है बट मिल जाती है। उसका जो चार्जेस है घोड़ा वाला आपको तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार बोल सकता है, लेकिन आप अपने बजट के हिसाब से उसके साथ बार्गेनिंग कीजिएगा। तो उसके बाद वहाँ आप नीचे आइए और रेस्टोरेंट यहाँ पे भी बहुत सारे हैं, तो आप लंच कर सकते हो यहाँ आके। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यहाँ पे भी आपको अगर नाइट स्टे करना है, यहाँ जो है होटल थोड़े महंगे से मिलते हैं, ठीक है। यहाँ होटल की जो रेंज है वो पाँच हज़ार से शुरू होती है, लेकिन अगर आपके पास कम टाइम है, आपका फोर नाइट फाइव डेज़ या फाइव नाइट सिक्स डेज़ का kashmir का प्लान है, तो आप यहाँ पे नाइट स्किप कीजिएगा, यहाँ आप नाइट मत करिए। और जो बाकी साइट सीन यहाँ पे आते हैं उसमें नीचे जब आप आ जाओगे अपना वो cable car या खिलन मार्ग कंप्लीट करके, तो यहाँ आपको चारों ओर बड़े-बड़े पहाड़ मिल जाएंगे जहाँ पे आप खुद भी जा सकते हो। और छोटे-छोटे यहाँ पे गंडोला होते हैं वो आप कर सकते हो यहाँ पे, या छोटी-छोटी पार्कें हैं जिस तरह चिल्ड्रन पार्क हो गया, बेबी पार्क हो गया, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कवर कर सकते हो। उसके बाद आपका एक टेंपल भी यहाँ पे, मंदिर है यहाँ पे, जहाँ पे आप जा सकते हो, जो कि बहुत ही नज़दीक है, पाँच मिनट की दूरी पे है स्टैंड से, वो वहाँ भी आप जा सकते हो। और ये सारी चीज़ें थी जो आप gulmarg में कर सकते हो। तो उम्मीद है कि आपको ये वाला वीडियो जो है ज़रूर पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये पसंद आया तो आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको हमारे साथ बात करनी है या किसी भी जगह का आपको ट्रिप चाहिए या हमारे से कोई मदद चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, वहाँ से जाके आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो या आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हो। तो आप दीजिए आप हमें इजाज़त नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल और दुआओं में रखिएगा हमें याद।